हेलो दोस्तों, मैं हूं निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ चावल के लड्डू की recipe जो बनाने में बहुत ही आसान है और क्योंकि सर्दियों का सीज़न है तो हम इन्हें गुड़ का इस्तेमाल करके बनाएंगे, जिससे ये और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मीठी मीठी बातों के साथ ये मीठे मीठे चावल के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, recipe शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि मेरी recipe आपको अच्छी लगे तो मेरी ऐसे और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। चावल के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच घी। तो मैं यहाँ पर सिर्फ इतना ही घी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो घी का इस्तेमाल ज़्यादा भी कर सकते हैं या इसे पूरी तरह स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा घी ऐड कर देंगे तो चावल का आटा बहुत ही ईजिली रोस्ट हो जाएगा। रोस्ट होते समय वो उड़ेगा नहीं क्योंकि वो काफ़ी बारीक होता है, तो यदि हम सूखा ही रोस्ट करेंगे तो वो फिर उड़ने लगेगा। तो एक चम्मच घी डाल देंगे तो टेस्ट भी अच्छा आएगा और इजीली चावल का आटा रोस्ट भी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम चावल का आटा लिया है। मैं यहाँ पर रेडीमेड चावल का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो चावल का आटा इसीलिए घर पर बनाकर उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब चावल का आटा घी में डालकर लो फ्लेम पर चावल के आटे को हम रोस्ट करेंगे। तो इस प्रोसेस में पंद्रह से बीस मिनट का समय लग जाएगा क्योंकि चावल का आटा हमें धीरे धीरे ही रोस्ट करना है। यदि हमने फटाफट इसे रोस्ट करने की कोशिश की तो ये अच्छे से रोस्ट नहीं हो पाएगा, कहीं से जल जाएगा और कहीं से कच्चा रह जाएगा। तो चावल का आटा धीरे धीरे रोस्ट होता रहेगा। तो साइड में हम गुड़ की चाशनी भी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम ही गुड़ लिया है। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गुड़ को बारीक काट लिया है ताकि ये इजीली मेल्ट हो जाए। और यहाँ पर इस कटोरी को माप कर ही आधी कटोरी से कम मैंने पानी लिया है। तो ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो चाशनी बनने में उतना ही ज़्यादा समय लेगी। अब मैंने पानी इसमें एक चौथाई कटोरी डाला है, जितना कटोरी मैंने गुड़ लिया था तो उसके अकॉर्डिंग ये धीरे धीरे इसमें मेल्ट भी हो जाएगा और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होगा। तो थोड़ी सी चिपचिपी चाशनी हमें चाहिए, चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी यानी तार वाली हमें नहीं चाहिए। गुड़ इधर मेल्ट हो रहा है और तब तक हम क्या करते हैं कि ये जो चावल का आटा है इसे भी बीच बीच में चेक करते रहेंगे और लगातार चलाते हुए ही इसे रोस्ट करते रहेंगे।
तो चलिए दोस्तों, जब तक चावल का आटा रोस्ट हो रहा है, मैं आपको एक इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट बात बताती हूँ। मैं मेरी ग्रेजुएशन पूरी करने के बाद अलग अलग जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को खोज रही थी, लेकिन मेरा इंटरेस्ट कुकिंग में था और मैं कुकिंग में कुछ करना चाहती थी। मैंने मेरे मम्मी पापा से इस बारे में बात की और उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया, लेकिन मन में थोड़ा डर था कि क्या मैं ये कर पाऊँगी। मुझे इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में कुछ भी पता नहीं था, ना ही कोई मेरी काउंसलिंग करने वाला था। मैंने बहुत स्ट्रगल करके मेरा यूट्यूब चैनल बनाया और इसमें धीरे धीरे आगे बढ़ी। लेकिन दोस्तों, आज आपको अपने इंटरेस्ट को अपने प्रोफेशन में कन्वर्ट करने के लिए अनअकैडमी करने जा रहा है कैरियर क्वेस्ट। कैरियर क्वेस्ट में आपको पता चलेगा कि आप अपने इंटरेस्ट को अपना कैरियर कैसे बना सकते हैं। उसके सारे फ़ायदे और नुकसान भी आपको बताए जाएंगे। दोस्तों, कैरियर क्वेस्ट में बहुत एक्सपीरियंस्ड और प्रोफेशनल मेंटर्स आएंगे, जैसे कि कुणाल विजयकर, फिलिप रोज़। ये इवेंट एकदम फ्री है, इसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना। कैरियर क्वेस्ट होने जा रहा है 20 दिसंबर को सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक, एक लीडिंग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जो कि है अनअकैडमी। अनअकैडमी ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो जाइए डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए और प्लान कीजिए अपने फ्यूचर को अपने इंटरेस्ट के साथ। तो दोस्तों, बातों ही बातों में हमारा चावल का आटा भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है, हल्की खुशबू इसमें से आ रही है। चावल के आटे को हम एक से दो मिनट और रोस्ट करेंगे, तो उससे पहले हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर लेते हैं ताकि ये भी साथ में अच्छे से रोस्ट हो जाएं। तो यहाँ पर मैं एक चौथाई कप ले रही हूँ बादाम और एक चौथाई कप लेंगे कटे हुए काजू। आप चाहें तो इसके अलावा और भी ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद हो उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चावल के आटे में ड्राई फ्रूट्स इवनली रोस्ट हो जाते हैं और अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो अलग से रोस्ट करके भी ये ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। गैस का फ्लेम लो रखते हुए हमने इन्हें भी रोस्ट कर लिया है। चावल के आटे में ड्राई फ्रूट्स काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो अब कुछ सेकंड हम इन्हें और रोस्ट करेंगे। उससे पहले इसमें डालेंगे एक चौथाई कप सफ़ेद तिल। तिल से लड्डुओं का टेस्ट भी बढ़ जाता है और तिल काफ़ी हेल्दी भी होते हैं। और इन्हीं के साथ लड्डुओं का टेस्ट और भी बढ़ाने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप सूखा नारियल। तो यहाँ पर मैंने रेडीमेड सूखा नारियल की लिया है, आप चाहें तो ताज़ा नारियल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इन्हें भी कुछ देर के लिए रोस्ट कर लेते हैं। तो इसी गरम कढ़ाई के अंदर ये सारी चीज़ें भी रोस्ट हो जाएंगी, क्योंकि जो नारियल होता है और तिल होता है उसमें काफ़ी मात्रा में तेल होता है, तो वो बहुत ही जल्दी से रोस्ट हो जाते हैं। तो देखिए चावल के आटे का जो कलर है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो अब इसमें जो गुड़ की चाशनी हमने बनाई है वो भी ऐड कर लेते हैं। गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। तो गुड़ की चाशनी हमने धीरे धीरे पकाई है, तो ये अब अच्छी चिपचिपी हो चुकी है। तो इसे छानते हुए कढ़ाई के अंदर ऐड कर लेंगे। अब लास्ट में इसमें फ्लेवर के लिए आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर भी ऐड कर लेते हैं, तो इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब चाशनी है वो चावल के आटे के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगी और थोड़ी देर में ये जो मिक्सचर है काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। तो इसे एक दो मिनट के लिए हम चाशनी के अंदर पका लेंगे ताकि जो चावल का आटा है वो अच्छे से गुड़ की चाशनी को अब्सॉर्ब कर ले और काफ़ी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए गुड़ का जो कलर होता है वो भी कितना अच्छा आता है। और ये देखिए कुछ ही देर में चावल के आटे ने बहुत ही अच्छे से चाशनी को अब्जॉर्ब कर लिया है और ये अपने आप ही सारी कढ़ाई को इस तरह से छोड़ने लगा है। तो इसे हम ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाल लेते हैं, फैला देते हैं अच्छे से ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसके लड्डू तैयार कर लेंगे। अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है, एकदम से भी ठंडा नहीं करना है, नहीं तो लड्डू बांधने में बहुत ही परेशानी होगी, इनकी शेप अच्छे से नहीं आ पाएगी। तो जब मिक्सचर हल्का सा गर्म हो तभी इसके लड्डू बनाना शुरू कर दें। और मेरी बेटी अवनी भी मेरी हेल्प करा रही है लड्डू बनाने में और ये देखिए उसने कितना प्यारा लड्डू बना भी लिया है। तो इस तरह से उसने अपने भी काफ़ी सारे छोटे छोटे लड्डू तैयार कर लिए थे। तो दोस्तों आप भी ये हेल्दी और टेस्टी लड्डू ज़रूर बनाएं और कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आज का वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, हंसाते रहिए।